Good morning class. So देखिए, लास्ट क्लास हम क्या कर रहे थे, कोलोइड्स के टाइप पढ़ रहे थे। इसमें पहला टाइप था सोल। हाँ, सोल क्या होता है? जब सॉलिड सॉल्यूट के पार्टिकल्स लिक्विड में मिक्स होते हैं हम उनको क्या कहते हैं, सोल कहते हैं। एग्जाम्पल्स में क्या कहता है हमारा, ink, soap solution, starch solution या पेंट। फिर दूसरा हमने पढ़ा था सॉलिड सोल। सॉलिड सोल क्या होते हैं? It is a colloid in which a solid solid particle is mixed in solid solvent, यानी कि जिसको मिक्स कर रहे हैं वो भी सॉलिड है और जिसमें मिक्स कर रहे हैं वो भी सॉलिड है। एग्जाम्पल के तौर पर हमने लिया था जेम स्टोन यानी कि रूबी। तीसरा था एरोसोल। अब एरोसोल में क्या होता है, ये वो कोलोइड्स होते हैं जिसमें कि सॉलिड गैस में मिक्स होती है या लिक्विड गैस में मिक्स होती है। पहला एग्जाम्पल जब सॉलिड गैस में मिक्स होती है उसका था स्मोक, धुआं। दूसरा था ऑटोमोबाइल एग्जॉस्ट, हाँ गाड़ियों से निकलने वाले धुआं। फिर इसमें ऐसे भी कुछ एरोसोल्स थे जिसमें कि लिक्विड गैस के साथ मिक्स होती हैं। पहला हेयर स्प्रे, दूसरा फॉग, तीसरा मिस्ट एंड चौथा that is cloud. इतनी सारी बातें लास्ट क्लास हो गई थी, अब हम इसके आगे डिस्कस करेंगे। Okay, so fourth one is emulsion. An emulsion is a colloid in which minute droplets of one liquid are dispersed in another liquid which is not miscible with it. यानी कि इमल्सन में ऐसा होता है कि एक लिक्विड पार्टिकल दूसरे लिक्विड पार्टिकल से मिक्स तो होती है, लेकिन उनका नेचर ऐसा है कि वो एक दूसरे के साथ मिक्स नहीं हो पाते। जैसे कि अगर आपके घर पे मस्टर्ड ऑयल है और आप उसको वाटर से मिक्स करने की कोशिश करें, कोई फ़ायदा नहीं होगा। आप जब भी देखेंगे तो आपके जो मस्टर्ड ऑयल है वो हमेशा ऊपर वाली लेयर पे आएगी और वाटर हमेशा कहाँ चला जाता है, नीचे। यानी कि कभी भी चाहे जितनी कोशिश कर लो मिक्स नहीं होते। तो ऐसे लिक्विड और लिक्विड का मिक्सचर जो बनते हैं कोलोइड्स, उनको हम क्या कहते हैं, इमल्सन कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे आप क्या ले लेंगे, milk, butter and face cream. हाँ, इसके एग्जाम्पल्स क्या है, milk, butter and face cream. Next देखिए foam. The foam is a colloid in which a gas is dispersed in a liquid medium. The example of foam are fire extinguisher foam, soap bubbles, shaving cream and beer foam. ऐसे ढेर सारे फोम है। कई बार लोग बबल्स उड़ाते रहते हैं ना वैसे, हाँ वो भी किसके अंदर आता है, इसी के अंदर आता है, that is foam.
Next हमारा सॉलिड फोम। The solid foam is a colloid in in which a gas is dispersed in a solid medium. The examples of a solid foam are insulating foam, foam rubber, sponge and bread. ये सब कैसे एग्जाम्पल हैं? हाँ, these are the examples of solid foam. इसमें क्या होता है, गैस सॉलिड के अंदर क्या होती है, मिक्स होती है। And the last one is gel. The gel is a semi solid colloid. Semi solid colloid का मतलब वो सॉलिड की तरह दिखते तो हैं लेकिन एक्चुअली वो प्योर सॉलिड नहीं होते हैं। In which there is continuous network of solid particles dispersed in a liquid. यानी कि ये ऐसी केस है जिसमें सॉलिड लिक्विड आपस में एक दूसरे से अटैच होते हैं, आपको मालूम ही नहीं चलेगा ये सॉलिड प्योर है या प्योर लिक्विड है, वो दोनों का मिक्सचर होते हैं। For example jelly, gelatin and hair gel, ये सब एग्जाम्पल किसके हैं? हाँ, these are the examples of gel. आइए क्लासिफिकेशन ऑफ कोलोइड्स का हम एक टेबल देखेंगे। इस टेबल को आप बनाएंगे, देखिए आप इस टेबल को अच्छे से बनाएंगे और आप याद भी करेंगे। पहला सोल। सोल क्या होता है? सॉलिड का लिक्विड में मिलने से होता है, होता है ना। Example ink, soap solution, starch solution and maximum paint. दूसरा सॉलिड सोल, ये क्या होता है? जब सॉलिड सॉल्यूट और सॉलिड सॉल्वेंट मिलते हैं, यानी कि दोनों ही सॉलिड हैं उस केस में, जैसे कि कलर्ड जेम स्टोन्स यानी कि रूबी। तीसरा है एरोसोल। एरोसोल के दो केस बनते हैं, पहला सॉलिड गैस में मिक्स हो या दूसरा लिक्विड गैस में मिक्स हो। अगर सॉलिड गैस में मिक्स होती है तो उसका एग्जांपल स्मोक और ऑटोमोबाइल एग्जॉस्ट होंगे। अगर लिक्विड गैस में मिक्स हो रही हो तो उस केस में एग्जांपल आपका हेयर स्प्रे, फॉग, मिस्ट और क्लाउड हो सकते हैं। नेक्स्ट हमारा इमल्सन। इसमें लिक्विड लिक्विड के अंदर मिक्स होती है, लेकिन वो लिक्विड मिक्स होती हैं जो एक दूसरे के साथ मिक्स नहीं हो पाती। हाँ, वो कंप्लीटली एक दूसरे के साथ मिक्स नहीं होती। Example milk, butter, face cream. Next one is foam. इसमें गैस लिक्विड के अंदर मिक्स होती है, जैसे fire extinguisher foam, soap bubbles, shaving की cream and beer foam. Next one is solid foam. इसमें गैस सॉलिड के अंदर मिक्स कराई जाती है, गैस सॉलिड के अंदर मिक्स कराई जाती है। For example insulating foam, foam rubber, sponge और ब्रेड। नेक्स्ट हमारा जेल। जेल में क्या होता है, ये दोनों का ही मिक्सचर होता है, यानी जितना सॉलिड उतने लिक्विड सब मिला दिए जाते हैं। फॉर एग्जांपल जेली, जेलेटिन और हेयर जेल। तो आज इतना ही, बाकी हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। आप इसको अच्छे से बना लेंगे और याद भी कर लेंगे। Thank you so much.